मैं आपको इस वीडियो में तीन तरीके बताने वाला हूँ। अगर आप इन तीनों को फॉलो करते हो, ट्रस्ट मी आप 1000 SUBSCRIBERS बहुत जल्द कंप्लीट कर सकते हो। और अगर एक दो दिन में कोई ट्रेंड आ जाता है तो आप इजीली एक दिन में भी कर सकते हो, सीरियसली कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर ट्रेंड आया तो, और ट्रेंड नहीं आया तो कोई बात नहीं भाई, 20 दिन में भी कंप्लीट होंगे, बहुत बड़ी बात है। लेकिन ट्रेंड के ऊपर कभी भी डिपेंड मत रहो। इस वीडियो में आपको जो तीन तरीके बताने वाला हूँ ना, ये एकदम अलग हटके होने वाले हैं, तो बने रहो वीडियो में एंड तक। बट आगे बढ़ने से पहले अपने भाई का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है जुनेद और आप देख रहे हैं इंटरेस्टिंग चैनल junnu ki tech. Channel पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब, आजकल ये मक्खन की तरह नहीं बज रही। चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ पर आपको जेन्युइन कंटेंट मिलता है और मिलता रहेगा। आज मैं सारे राज खोलने वाला हूँ, तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और यही सच्चाई है अभी के टाइम में जो आज मैं आपको बताऊंगा। फर्स्ट, ये एक सबसे बड़ी मिस्टेक कर रहे हो आप लोग। भाई मैं खुद नोटिस कर रहा हूँ और आपको खुद पता है कि हाँ मैं ये मिस्टेक कर रहा हूँ। अब वो क्या मिस्टेक है वो जान लीजिए। फर्स्ट, आप में से काफी परसेंट के मैं चैनल चेक करता हूँ तो वहां पे मेरे को क्या कंटेंट मिलता है कि 1000 SUBSCRIBERS 10 दिनों में कैसे करें, लेकिन खुद के चैनल पर 1000 SUBSCRIBERS कंप्लीट नहीं हुए। अपने SUBSCRIBERS हाइड करके रखते हैं और लोगों को बताते हैं कि किस तरीके से 4000 आवर्स का वॉच टाइम कंप्लीट करें, यूट्यूब पर 5 दिनों में SUBSCRIBERS इंक्रीज करें 1000। तो अगर आप मेरे को देखकर या किसी अदर क्रिएटर को देखकर यूट्यूब टिप्स से रिलेटेड वीडियोस बना रहे हो कि यूट्यूब पर ग्रो कैसे करें, व्यूज कैसे बढ़ाएं, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप अभी रुक जाइए। अगर आप अपने चैनल पर अभी से यूट्यूब टिप्स देना शुरू कर दोगे, ट्रस्ट मी गाइज, आप अपने चैनल को डेड कर लोगे। अभी तक आपका तो चैनल ग्रो हुआ नहीं है तो आप लोगों को क्या बताओगे? जो बड़े क्रिएटर्स बताते हैं आप उनका वीडियो देख लेते हो और वही आप अपनी वीडियो में छाप देते हो। चलो मान लेते हैं कि आप किसी बड़े क्रिएटर का नहीं देखते हो, आप खुद से बनाते हो, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग में यूट्यूब टिप्स दोगे और आपके 100-200 व्यूज आते हैं या किसी किसी वीडियो पे 1000 व्यूज आ जाते हैं, तो आपको मोस्टली कमेंट्स यही मिलेंगे कि भाई खुद की वीडियो तो वायरल कर, और आपको मिलते भी होंगे अगर आप यूट्यूब टिप्स देते हो। तो आप स्टार्टिंग में ये सब छोड़ दीजिए। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि यूट्यूब टिप्स को छोड़कर, तो कुल मिलाकर बात यह है कि मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि भाई स्टार्टिंग में यूट्यूब टिप्स मत दो, वरना आपको फालतू में गालियां मिलेंगी और फिर आप लोग डिमोटिवेट हो जाओगे। तो करें तो क्या करें स्टार्टिंग में, अब वो जान लीजिए। आप यूट्यूब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दे सकते हो, यूट्यूब के न्यू अपडेट्स आते हैं आप उनके बारे में बता सकते हो, लेकिन ऑलरेडी बड़े क्रिएटर्स बता देते हैं यूट्यूब के न्यू अपडेट्स के बारे में। आपको कुछ यूनिक करना है और वो क्या यूनिक करना है इसी वीडियो में आपको थर्ड पॉइंट में पता चल जाएगा। आप स्टार्टिंग में ये सब वीडियोस बना सकते हो कि थंबनेल कैसे बनाते हैं, बड़े-बड़े क्रिएटर्स का नेम लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उनके जैसा थंबनेल कैसे बनाएं अगर आपको आता है, यूट्यूब चैनल किस तरीके से बनाएं, वेरीफाई कैसे करें, भाई बहुत सारे टॉपिक हैं। आप ट्यूटोरियल देना शुरू करो, एडिटिंग सिखाओ अगर आपको एडिटिंग आता है। लेकिन अगर आप स्टार्टिंग में ग्रो करने की टिप्स दोगे तो आपको निगेटिव कमेंट्स मिलेंगे, लेकिन जब आपका चैनल बूस्ट हो जाएगा उसके बाद दो, फिर लोग आपको सुनना भी पसंद करेंगे और देखना भी पसंद करेंगे। ट्रस्ट मी गाइज, मैंने भी स्टार्टिंग में यूट्यूब टिप्स देना शुरू कर दिया था। मेरे को एक दिन में 100 व्यूज, 50 व्यूज, 200 व्यूज इस तरीके से मिलते थे, लेकिन भाई गालियां मिलती थी। लोग यही बोलते थे कि पहले खुद का तो चैनल ग्रो कर, तू हमें बता रहा है, और इस तरीके से हमारे व्यूअर्स एक्टिव भी नहीं रहते हैं। तो फिर मैंने कुछ यूनिक ट्राई किया था। मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि मैंने टिकटॉक से रिलेटेड वीडियोस बनाने शुरू कर दिए थे, फिर वायरल हो गया और बस टिकटॉक वाली ऑडियंस आ गई थी। मेरे को नींद आ रही है, मैं सोने जा रहा हूँ। ओके, तो अब सेकंड पॉइंट पर चलते हैं। अगर आपको सच में ऐसा लगता है कि मैं बहुत अच्छे वीडियोस बना रहा हूँ, ये वीडियो तो वायरल होना ही चाहिए था, तो आपको एक काम करना है, गूगल एडवर्ड के थ्रू आपको अपनी यूट्यूब वीडियो को प्रमोट करना है। अगर आप अपनी यूट्यूब वीडियो को गूगल एडवर्ड के थ्रू प्रमोट करोगे तो आपको गारंटेड व्यूज तो मिलेंगे, लेकिन वॉच टाइम नहीं मिलेगा। लेकिन एक और बात है, अगर आप गूगल एडवर्ड के थ्रू अपनी यूट्यूब वीडियोस को प्रमोट करते हो और आपको सच में लगता है कि मैं अच्छा कंटेंट बना रहा हूं, तो अगर आपने गूगल एडवर्ड के थ्रू अपनी यूट्यूब वीडियो को प्रमोट कर लिया, सपोज आपने गूगल एडवर्ड के थ्रू 1000 व्यूज ले लिए और अगर लोगों को आपका वीडियो पसंद आ जाता है, 1000 में से अगर 500% को आपका वीडियो पसंद आ जाता है, वो आपके चैनल पर विजिट करेंगे। और 500 में से अगर 100 ने भी सब्सक्राइब कर दिया तो बहुत बड़ी बात है। और अगर 100 ने सब्सक्राइब नहीं किया या 70 ने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसका मतलब आप कंटेंट अच्छा नहीं बना रहे हो, वो सिर्फ आपको लग रहा है। गूगल एडवर्ड में वीडियो प्रमोट करने पर आपको पैसा देना पड़ता है, तो अगर आपका बजट है तो आप कर सकते हो, 100% आपको सब्सक्राइबर्स मिलेंगे अगर आपका कंटेंट अच्छा होगा सही में। तो आप एक बार ट्राई करके देख सकते हो। अगर आपको सब्सक्राइबर्स मिलते हैं उसके बाद नेक्स्ट टाइम प्रमोट करो और थोड़े ज़्यादा व्यूज ले लेना। और गूगल एडवर्ड से आप इजीली प्रमोट कर सकते हो, कोई भी फेक नहीं होता। जो बड़े-बड़े क्रिएटर होते हैं भाई, एक बंदे के 3-4 लाख सब्सक्राइबर्स हैं या कुछ कम, तो वो खुद प्रमोट करता है और उसको काफी सब्सक्राइबर्स भी मिलते हैं। तो आप भी कर सकते हो अगर आपका कंटेंट ओपी है। अब वीडियो को प्रमोट कैसे करते हैं, अभी के टाइम में मैंने एक लेटेस्ट वीडियो बनाया हुआ है, वीडियो के एंड में पता चल जाएगा। थर्ड, क्लिक बेट। अगर आप अभी के टाइम में क्लिक बेट नहीं करोगे तो मेरे को लगता है कि आपकी वीडियो पर लोग क्लिक करेंगे। भाई जो बड़े-बड़े क्रिएटर हैं वो खुद क्लिक बेट करते हैं, कभी-कभी हमें भी करना पड़ जाता है। भाई आपके सामने कोई सिंपल सा थंबनेल आ जाएगा, आप क्लिक नहीं करोगे, आपको लगेगा कि यार क्या देखूं मैं इसको। अगर आपके सामने कोई वीडियो आया कि 1000 सब्सक्राइबर्स एक महीने में कैसे करें और एक वीडियो आया कि 5 दिनों में या 10 दिनों में कैसे करें, तो आप कौन सी वाली वीडियो पर क्लिक करोगे? तो आप उसी वीडियो पर क्लिक करोगे जहां पे 5-10 दिनों में लिखा हुआ है। लेकिन आपको उस वीडियो में भी यही बताया जाएगा कि आपको एक महीना भी लग सकता है और ज्यादा भी लग सकता है। क्लिक बेट थंबनेल में करो, टाइटल में मत करो। टाइटल सिंपल रखो, थंबनेल में थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा कर लिख दो। अभी के टाइम में जब भी लोग आपकी वीडियो पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज बहुत मुश्किल हो जाता है अपनी वीडियोस पर क्लिक करवाना। और अगर आप ट्यूटोरियल दे रहे हो, किसी एप्लीकेशन के बारे में बता रहे हो, तो आपको क्लिक बेट करने की जरूरत नहीं है। जिसको ट्यूटोरियल देखना होगा वो खुद क्लिक करेगा। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। यूट्यूब का हर हफ्ते कोई ना कोई अपडेट आता है।
अब अगर मैं अपने टाइटल और थंबनेल में लिख दूंगा यूट्यूब थ्री न्यू अपडेट्स या फोर न्यू अपडेट्स तो लोग क्लिक नहीं करेंगे। अगर मैं थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिखूंगा या कोई भी क्रिएटर थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिखेगा तभी क्लिक करेंगे, और अगर सिंपल रहेगा तो ज़्यादा लोग क्लिक नहीं करेंगे। तो भाई इसको ही तो बोलते हैं क्लिक बेट। एक और इम्पोर्टेंट बात, हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है। अगर आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ पूरी रात लगे रहोगे तो भाई हालात खराब हो जाएंगे। तो आप थंबनेल में थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा कर लिखो, लेकिन लिमिट क्रॉस मत करो। इतना भी मत लिखो कि लोग देखते ही क्लिक कर दें और वीडियो में उसको वो मिले ही ना। मतलब जो आपने थंबनेल में लिखा उसको थोड़ा बढ़ा चढ़ा कर लिख दो और वीडियो में वो होना भी चाहिए। और अगर आप मिसलीड करते हो, थंबनेल में गलत लिखते हो और वीडियोस में गलत बताते हो, तो भाई ये मत करना, वरना आपको निगेटिव कमेंट्स मिल जाएंगे। I hope आपको समझ आ गया होगा। और अभी के टाइम में क्लिक बेट थंबनेल बनाते हैं सब, और रियलिटी यही है, आपको भी बनाना होगा तभी कोई क्लिक करेगा। ओके, तो आप यहाँ पर देखो यूट्यूब के फाइव न्यू अपडेट्स आए, मैंने वीडियो बनाया। अब थंबनेल में देखो, वाह बेटे मौज कर दिया आज तो। अब इसकी वजह से लोगों ने इस वीडियो पर क्लिक किया। अगर मैं यहाँ पे लिखता फाइव न्यू अपडेट्स तो कोई भी क्लिक ना करता, सॉरी क्लिक तो आते, लेकिन इस पे अभी के टाइम में 47 के व्यूज हैं, ये ना होते, कुछ कम होते। अब आप यहाँ पर देखो यूट्यूब मोनेटाइजेशन न्यू रूल्स, अब मैंने मोनेटाइजेशन अपडेट्स लिख दिया। अब नीचे देखो ये क्या कर दिया, अब लोग इसकी वजह से इस पर क्लिक करेंगे और फेस का एक्सप्रेशन भी मैंने ऐसा ही दिया है। और अगर मैं अपने इस वाली वीडियो के थंबनेल में ये वाला फोटो लगा देता तो भाई कोई भी क्लिक ना करता, सॉरी क्लिक्स तो आते लेकिन 66 के व्यूज ना आते। तो जब आप किसी भी वीडियो का थंबनेल बनाते हो तो पहले सोच लिया करो अच्छे तरीके से कि लोग क्लिक कर सकते हैं या नहीं। तो अगर आप अपनी एक वीडियो को रेडी करने में एक दिन लगा रहे हो फिर भी आपको रिस्पॉन्स अच्छा नहीं मिल रहा, मतलब आप बहुत हाई लेवल का वीडियो बना रहे हो लेकिन लोग क्लिक नहीं कर रहे, तो आप गूगल एडवर्ड के थ्रू प्रमोट कर सकते हो। कोई बड़ी बात नहीं है, आपको ये वाला वीडियो देख लेना, मैंने ये लेटेस्ट वीडियो बनाया है, आपको सही तरीके से समझ आ जाएगा। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।